नमस्कार दोस्तों, जय जोहार। दोस्तों आज का जो हम लोग का विषय है दोस्तों, जिस बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे वो है छत्तीसगढ़ के जो पांडु वंश थे, इसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों ये जो है पार्ट टू है, पार्ट वन जो है पहले से अपलोड कर दिए गए हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों प्लेलिस्ट बना हुआ है, ठीक है। हम लोग जो पढ़े थे दोस्तों वो है कहाँ तक है, चंद्रगुप्त तक पढ़े थे, ठीक है। अब जो है इनके जो आगे का शासक है इसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। देखिए चंद्रगुप्त के बाद दोस्तों कौन शासक बनता है, हर्षगुप्त। ये जो है चंद्रगुप्त का पुत्र था, ठीक है। तो याद रखिएगा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि इनका जो विवाह है वो मगध के, ठीक है, मौखरी वंश के राजा सूर्यवर्मा की पुत्री रानी वसाटा से हुआ था, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किस वंश से संबंधित थे, तो मौखरी वंश से। कौन से राजा, सूर्यवर्मा की पुत्री, ठीक है, और पुत्री का नाम रानी वसाटा, याद रखिएगा। अब देखिए हर्षगुप्त के मृत्यु के पश्चात जो है रानी वसाटा ने जो है महाशिवगुप्त बालार्जुन के समय, किसके समय, उनके पुत्र थे महाशिवगुप्त बालार्जुन, इनके समय जो है सिरपुर में एक प्रसिद्ध लक्ष्मण मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट। किसने बनवाया था, तो रानी वसाटा ने, ठीक है। अब देखिए इसमें जो है लाल ईंटों से निर्मित गुप्त काल का श्रेष्ठ उदाहरण है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गुप्त काल का श्रेष्ठ उदाहरण है, ये जो है विष्णु भगवान को समर्पित है, ठीक है। अब देखिए हर्षगुप्त के दो पुत्र थे, ठीक है। पहला जो है महाशिवगुप्त बालार्जुन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद रणकेसरी, ठीक है। तो हर्षगुप्त के बाद जो है शासक कौन बनता है, तो महाशिवगुप्त बालार्जुन, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। स्वर्णकाल में आते हैं अब हम लोग। देखिए इनका जो शासन पीरियड है वो पाँच सौ पंचानवे से छः सौ पचपन ईस्वी तक चलता है। और हर्षगुप्त के बाद जो है उत्तराधिकारी शासक बना। और ये जो है, ठीक है, यही बस ना, यही बस बता रहा हूँ दोस्तों कि महाशिवगुप्त बालार्जुन जो है ये शैव धर्म से संबंधित अनुयायी था, ठीक है। मतलब शैव धर्म को ये मानता था, ठीक है। अब देखिए अर्जुन के समान तीर चलाने के कारण ही जो है इसका नाम जो है, है ना, बालार्जुन पड़ गया, ठीक है। बालार्जुन की उपाधि धारण की गई, ठीक है। किसके समान तीर चलाने के कारण, अर्जुन के समान तीर चलाने के कारण जो है बालार्जुन की उपाधि दी गई। और इनकी जो है एक और उपाधि है दोस्तों, परम महेश्वर, ठीक है। जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है, तो ये मल्हार ताम्रपत्र से इनकी जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। परम महेश्वर की उपाधि किसने धारण की, तो महाशिवगुप्त बालार्जुन, ठीक है, याद रहेगा दोस्तों। अब देखिए ये है कि इनके शासनकाल को जो है छत्तीसगढ़ का स्वर्ण काल कहा जाता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का स्वर्ण काल कहा जाता है। और देखिए पांडुवंशी जितने भी शासक हैं, है ना, पांडुवंश के जितने भी शासक हैं, तो सर्वाधिक समय तक जो है शासन करने वाले कौन से शासक थे, तो यही थे महाशिवगुप्त बालार्जुन, ठीक है। तो इनकी जो मुद्रा में दोस्तों वृषभ एवं त्रिशूल अंकित थे, ठीक है, याद रखिएगा कौन से चित्र, वृषभ एवं त्रिशूल का चित्र अंकित थे, ठीक है।
अब देखिए दोस्तों, इनके जो कार्यकाल में प्रसिद्ध जो है नर्मदा घाटी का युद्ध हुआ, ठीक है। और नर्मदा नदी को उस समय किस नाम से जाने जाते थे, तो रेवा नदी के रूप में जाने जाते थे। तो किसके किसके बीच हुआ, तो पुलकेशिन द्वितीय और हर्षवर्धन के बीच युद्ध हुआ, जिसमें जो है बालार्जुन ने किसका साथ दिया, तो हर्षवर्धन का साथ दिया। अब इसका कारण ये था कि बालार्जुन की पत्नी और हर्षवर्धन की पत्नी ये दोनों जो है मौखरी राजवंश से संबंधित थे और ये ये दोनों का जो है आपस में उठना बैठना था, इसीलिए जो है किसने, बालार्जुन ने जो है हर्षवर्धन का साथ दिया, ठीक है। और इस युद्ध में जो है पुलकेशिन द्वितीय ने जो है हर्षवर्धन को हरा दिया, ठीक है दोस्तों। और यहीं पर जो है महाशिवगुप्त बालार्जुन को भी हराया, लेकिन हराने के बाद क्या हुआ, हराने के बाद भी जो है उनके जो शासन को हड़पा नहीं और वो जो है कोसल का राजा बना रहा, ठीक है, याद रखिएगा। और इसकी जो जानकारी हमें कहाँ से मिलती है दोस्तों, इसकी जानकारी जो है वो हमें ऐहोल अभिलेख से मिलती है, ठीक है। पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख, इससे हमको जानकारी मिलती है, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट आप ये याद रखिएगा, तो महाशिवगुप्त बालार्जुन ने किसका साथ दिया, तो हर्षवर्धन का साथ दिया, ठीक है, याद रखिएगा, किसका साथ दिया, हर्षवर्धन का साथ दिया। अब देखिए इसी के समय जो है प्रसिद्ध चीनी यात्री, ठीक है, वेनसांग जो है छह सौ उनचालीस ईस्वी में सिरपुर एवं मल्हार की यात्रा की। किसके शासन पीरियड में, तो महाशिवगुप्त बालार्जुन के शासन पीरियड में, ठीक है। अब देखिए वेनसांग ने जो है अपनी यात्रा में, ठीक है, अपनी यात्रा में जो है अपनी पुस्तक सीयूकी में छत्तीसगढ़ को क्या बोला है, किया स्लो बोला है, ठीक है, किया स्लो के नाम से वर्णित किया है, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए क्या हुआ था कि महाशिवगुप्त जो है, है ना, तो इनके जो शासनकाल में धार्मिक सहिष्णुता श्रेष्ठ था, जहाँ पर सभी धर्मों ने जो है स्वतंत्रता पूर्वक विकास किया, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, जो बालार्जुन है, महाशिवगुप्त बालार्जुन, ये जो है शैव धर्म से संबंधित थे, ठीक है, शिव के उपासक थे। लेकिन जो है सिरपुर के जो पूरे पांडु वंश थे, ठीक है, सिरपुर या दक्षिण कोसल के जो पांडु वंश थे वो जो है वैष्णव धर्म से संबंधित थे, ठीक है, वैष्णव धर्म के अनुयायी थे, याद रखिएगा। अगर खाली बालार्जुन पूछे तो आप शैव धर्म लगाइएगा, अगर पूरे जो है पांडुवंश बोले, जो दक्षिण कोसल के या सिरपुर के जो पांडुवंश पूरे बोले, तो जो है वैष्णव धर्म लगाइएगा, ठीक है। अब देखिए महारानी वसाटा देवी द्वारा स्थापित जो सिरपुर की जो विष्णु मंदिर है, है ना, इसकी जो प्रशस्ति रचना है वो किसके द्वारा रचित है, कवि ईशान देव के द्वारा रचित है, ठीक है। अब पांडुवंश के जो है सबसे ज़्यादा अभिलेख किसके मिलते हैं, तो बालार्जुन के ही मिलते हैं, ठीक है। सिरपुर में सत्ताईस ताम्रपत्र मिले हैं और इनके जो दरबारी कवि थे वो दरबारी कवि ईशान, ठीक है, ईशान देव जो है इनके दरबारी कवि थे, ठीक है। अब देखिए पाल का ये पाल नहीं है दोस्तों, ठीक है, ये पाली है, ठीक है, ये पाल लिखा गया है, ये पाली है। तो पाली का जो प्रशस्त्र मंदिर है, है ना, प्रशस्त्र मंदिर किसने बनवाया? तो महाशिवगुप्त बालार्जुन ने बनवाया। हालांकि पाली में स्थित जो शिव मंदिर है उसका निर्माण जो है बाणवंशी जो शासक है विक्रमादित्य ने बनवाया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। इस, इस वंश के जो पतन में नलवंशी शासक, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस वंश के जो पतन में नलवंशी शासक एवं बाणवंशी शासकों की महत्वपूर्ण भूमिका है, है ना, याद रखिएगा। अब इसके बाद दोस्तों अगला वीडियो आएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन के दे दिया हूँ। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।